जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेपाल पहुंच गए। नेपाल के जनकपुर कुछ देर पहले की आपने तस्वीर देखी थी और यहां आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनकपुर पहुंचे हैं। उनका स्वागत स्थानीय जो मंत्री हैं और भारतीय दूतावास के जो अधिकारी हैं वो उनका स्वागत करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मां सीता की जन्मस्थली या ये कहा जाए उनका मायका, वहां पहुंच गए हैं। देखिए, इस यात्रा के मायनों को समझिए। इस साल लगातार इस बात को लेकर कोशिश की जा रही है कि राम मंदिर को लेकर जो आंदोलन है उसके तेवरों को और बड़ा किया जाए, व्यापक किया जाए। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीता मां सीता की जन्मस्थली पहुंचे हैं। इसे यकीनन हम रामायण श्रृंखला से जोड़कर देखेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंच चुके हैं। इसके सियासी मायनों को भी समझा जाए, इसके कूटनीतिक मायनों को भी समझा जाए। हम ये ना भूलें कि नेपाल के साथ भारत के संबंध इस वक्त यह कहना गलत नहीं है कि मुश्किल भी है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत हो रहा है और मैं आपको बता दूं, मेरे साथ तीन खास मेहमान यहां जुड़ चुके हैं स्टूडियो में। मेरे साथ मेरे दो मेरे सहयोगी राजकिशोर मौजूद हैं, उसी तरह से एम्बेसडर विवेक काटजू विदेशी मामलों के जानकार और वीएचपी से विजय शंकर तिवारी। आप सबका स्वागत है। सबसे पहले राजकिशोर, आपसे मैं जानना चाहूंगा, मां सीता की जन्मस्थली पहुंचे हैं, अगर हम सीधे इस पे निगाह डालें तो मकसद आध्यात्म है, मगर क्या इसके सियासी संदेश को नजरअंदाज किया जा सकता है राजकिशोर?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए अभिसार, पहली बात तो है कि जो इसके कूटनीतिक महत्व है और जो इसका सामरिक महत्व है उससे कतई इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन जो बात आप अभी कह रहे थे कि एक साल बाद चुनाव है और ये राम मंदिर आंदोलन को बढ़ाने की बात है, रामायण से जोड़ने की बात है, तो हमें ये नहीं भूलना चाहिए कर्नाटक जहां पर चुनाव है उसको भी अगर पौराणिक लिहाज से देखें तो उसको किष्किंधा कहा जाता था, जहां से माता सीता की खोज, वहां पर हनुमान और सुग्रीव से उनका मिलन हुआ था और वहां पर चुनाव है।
हम्म हम्म
तो ये माता सीता के दरबार में जब वहां पर पहुंचे हैं तो इस किष्किंधा में क्या इसका सियासी असर होगा और कितना होगा, ये सबसे पहले देखने वाली बात है।
हम्म
और इसके बाद जो एक साल बाद चुनाव होने वाला है उस पर जाहिर तौर पर फर्क पड़ेगा, लेकिन इसका सामरिक और कूटनीतिक महत्व कतई कम नहीं है।
जी, बहुत अहम बात यहां राजकिशोर ने हमें बताई। देखिए, इसलिए हम कह रहे हैं आप ABP News के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि न सिर्फ यह तस्वीर आपके सामने है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत हो रहा है स्थानीय तौर पर, बल्कि इन तस्वीरों के मायने क्या हैं हम आपको बता रहे हैं। जी हां, तस्वीरों के मायने क्या हैं हम आपको बता रहे हैं। हमारे साथ विश्व हिंदू परिषद के विजय शंकर तिवारी भी लगातार बने हुए हैं। विजय जी, मां सीता की जन्मस्थली पहुंचे हैं मोदी, मगर राम मंदिर का जो पूरा आंदोलन है, जो पूरा उसको लेकर एक चर्चा है, क्या इसे आप प्रतीकात्मक मानते हैं या इसके इससे ज्यादा?
देखो, इस प्रकार की यात्राएं किसी भी देश के प्रधानमंत्री करते रहते हैं, लेकिन चूंकि नेपाल की यात्रा है और माँ सीता, अभिसार जी एक बात सोचिए कि जो सांस्कृतिक संबंध हैं एक दूसरे देश को बहुत प्रगाढ़ता के साथ जोड़ते हैं, इसको आप नकार नहीं सकते हैं।
जी।
और माँ सीता का भारत के साथ अटूट संबंध है। भारत के जो हम लोग हैं, जो हिंदू लोग हैं, वो माँ सीता को अपने आराध्य मानते हैं और उनका जन्म जनकपुर में हुआ है, तो इसलिए दोनों के संबंध एक बड़ा मायने रखते हैं।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन एक बात तो आप मानेंगे, ये जो नेपाल है कुछ वर्षों पहले तक हिंदू राष्ट्र था और दुनिया में केवल दो ही राष्ट्र ऐसे हैं, एक तो नेपाल है तो दूसरा भारत है, जहां पर हिंदुओं की प्रबलता है और इस कारण से भी दोनों के संबंध प्रगाढ़ हों और प्रगाढ़ बने रहें, ये बहुत जरूरी है।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है। ठीक है। हाँ। ठीक है। और जो बात यहां विजय शंकर तिवारी ने कही है उसी से मेरे जो तीसरे मेहमान हैं एम्बेसडर विवेक काटजू, वो जुड़ जाते हैं। एम्बेसडर काटजू, 2015 में इकोनॉमिक ब्लॉकेड, इसको लेकर अगर आपने स्थानीय नेपाली अखबारों को पढ़ा है, कणकमणि दीक्षित जैसे जानकारों की राय पढ़ी है, तो उसमें एक नाराजगी वाला भाव है। एक बहुत अहम चुनौती है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने, खासकर इस बात की पृष्ठभूमि में कि चाइना अपने पंजे फैला रहा है पूरे नेपाल में।
देखिए, मेरा मानना है अभिसार कि सांस्कृतिक संबंध, आध्यात्मिक संबंधों को आगे बढ़ाना सही है और ये अच्छी बात है कि मोदी जी ने ये यात्रा जनकपुर से शुरू करी है, लेकिन दो देशों के रिश्ते सांस्कृतिक संबंधों के ही आधार पर नहीं चल सकते। हमें ये दिखाना पड़ता है और देशों को कि हमारे हित और उनके हित मिलते हैं, उनके आर्थिक हित, उनके सामरिक हित और हमारे सामरिक और आर्थिक हित जुड़े हुए हैं।
हम्म।
अब हम मोदी जी का जो पहला उद्देश्य होगा, मुझे लगता है वो ये कि नेपाल के जनता को और नेपाल के जो शासक हैं उनको बताना कि जब तक वो भारत के साथ ठीक से सहयोग नहीं करेंगे और जब तक भारत उनके साथ पूर्ण रूप से सहयोग नहीं करेगा, ना भारत का उसमें विकास होगा ठीक प्रकार से, ना नेपाल का होगा।
जी। हम्म।
और आपने चीन की बात कही, ये सही है, चीन अपने पंजे फैला रहा है हमारे पूरे पड़ोस में, इसलिए हमें और सतर्क रहना है। और ये अच्छा है कि ओली जी नेपाल के प्रधानमंत्री अप्रैल के महीने में एक माह पहले भारत आए थे और मुझे लगता है कि कई हद, बहुत हद तक भारत और नेपाल के रिश्ते फिर पटरी पर आ गए हैं।
जी। हम्म।
अब उन रिश्तों को इस यात्रा के दौरान और सुदृढ़ करना है और जो एक तब नेपाल के एक तबके में भारत के खिलाफ रोष है उसको कम करना है, उनको ये समझाना है कि हम उनके हितों को नजरअंदाज कभी नहीं करेंगे।
एम्बेसडर काटजू, एम्बेसडर काटजू, मैं आपसे जानना चाहता हूं, केपी शर्मा ओली जो कि नेपाल के प्रधानमंत्री हैं, वो अब इसके बाद चाइना का रुख करने वाले हैं। आप खुद जानते हैं कि नेपाल से होता हुआ एक हाईवे है जो भारत नेपाल सीमा पर तक जाएगा। बूढ़ी गंदगी प्रोजेक्ट इसे कहा जाता है, जिसमें चाइना का बड़ा योगदान है। ऐसे में क्या सिर्फ यह कह देने से बात बन जाती है कि एक तबका नाराज है? केपी शर्मा ओली का जो चाइना स्लैंट है, क्या हम उसे नजरअंदाज कर सकते हैं? एम्बेसडर काटजू, संक्षिप्त में जवाब दीजिएगा सर।
नहीं नहीं नहीं, नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये स्वाभाविक है कि नेपाल भी चाहेगा कि चीन के साथ उसके संबंध अच्छे हों, कंस्ट्रक्टिव हों और चीन से जो लाभ उठा सके उठा सके, उठाएगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
लेकिन हमें, हमारा उद्देश्य है उनको बताना कि उनके दरअसल जो हित हैं वो हमसे जुड़े हैं।
ठीक है, हम्म
क्यों? और ये स्व, ये अगर आप भूगोल देखें तो भूगोल ही दिखाता है कि चीन, नेपाल को हमारी तरफ झुकना पड़ेगा। अब उनके सब रास्ते, मार्ग, सरफेस कनेक्टिविटी, अब उनके लोग हमारे वहां काम करते हैं।
हम्म बिल्कुल एम्बेसडर काटजू, न सिर्फ भूगोल बल्कि सांस्कृतिक विरासत भी दोनों देशों की जो है वो समान है। न सिर्फ भूगोल जिसका जिक्र एम्बेसडर काटजू ने किया, और तस्वीरों में आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनकपुर पहुंच चुके हैं, उनका स्वागत हो रहा है। मगर हम आपको बार बार यह बता रहे हैं कि इन मायनों को, इनके सियासी मायनों को भी समझिए। इसकी बड़ी समीक्षा आप आज की बड़ी खबर में लगातार ABP News पर देख रहे हैं, जाएगा नहीं।
ये है ABP News आपको रखे आगे।